हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। चलिए तो आज आपका जो एफएम सब्जेक्ट है उसमें आपका एक चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, हालाँकि एफएम में तो आपके जो है दो चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर वो दो चैप्टर अगर आप कर लेते हैं तो उसका ही जो है पार्ट आपके दूसरे चैप्टर में आता है, मतलब कि ये दो चैप्टर आप एक तरीके से आपके कंप्लीट हो जाते हैं तो एफएम जो है आपका एकदम से ख़त्म हो गया मान लो, है ना। तो उस दो चैप्टर में से एक चैप्टर तो आपका रिस्क एनालिसिस है, ठीक है, और दूसरा जो आप करते हैं फर्स्ट आपका सेवेंथ चैप्टर है इन्वेस्टमेंट डिसीजन शायद, हाँ सेवेंथ चैप्टर है आपका इन्वेस्टमेंट डिसीजन। तो ये दो chapter investment decision and risk analysis बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो आइए इलस्ट्रेशन वन से स्टार्ट करते हैं। इसका कॉन्सेप्ट जो है वो इसी के साथ पढ़ेंगे, ठीक है। हर एक इलस्ट्रेशन में जो भी कॉन्सेप्ट यूज़ होता है कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट इलस्ट्रेशन सॉल्व कर दिया काम खत्म हो गया। इसका जो भी फॉर्मूला है मैं आपको समझाते चलो, चला जाऊँगा, ठीक है, तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। इस वीडियो में इलस्ट्रेशन वन देखते हैं। चलिए आपके सामने क्वेश्चन है, क्वेश्चन सबसे पहले पढ़ेंगे। आपके सामने क्वेश्चन है कि बताइए, आपके सामने जो है क्वेश्चन आपको दे रखा है, आपको कहा गया है कि यहाँ पे आपके प्रोजेक्ट ए की इन्फॉर्मेशन दे रखी है एंड प्रोजेक्ट बी की इन्फॉर्मेशन आपको दे रखी है, और फर्स्ट ईयर मतलब कि एक ही एक ही साल की आपको इन्फॉर्मेशन दे रखी है, फर्स्ट ईयर मतलब कि end of the first year तक की जो भी इन्फॉर्मेशन है आपका कैश फ्लो वगैरह आपको दे रखा है। कहता है कि यहाँ पे आपका जो डिस्काउंटेड रेट है वो टेन परसेंट है, डिस्काउंट रेट जो है वो टेन परसेंट है, और इन्वेस्टमेंट जो है आपने इनिशियल इन्वेस्टमेंट आपका टेन थाउजेंड रुपीज़ है। और आपको पूछा गया है कि कैलकुलेट कीजिए expected net present value for each project. आपको दो प्रोजेक्ट दिए गए और दोनों के लिए जो है आप एक्सपेक्टेड नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे। अब सबसे पहला सवाल कि एक्सपेक्टेड नेट प्रेजेंट वैल्यू निकलता कैसे। देखिए एक्सपेक्टेड नेट प्रेजेंट वैल्यू जो है वो आपका निकलता है, आपको निकालना होता है expected total expected value, total expected value आपको निकालना होता है, और उसमें से जो है आपको इन्वेस्टमेंट की जो कॉस्ट है, मतलब कि इन्वेस्टमेंट जितने का है यहाँ पे आपको ऑलरेडी प्रोवाइडेड है, कितने का इन्वेस्टमेंट है यहाँ पे टेन थाउजेंड, तो टेन थाउजेंड उसमें से माइनस करना है, तो जो भी आपका अमाउंट आया वो आपका net present value, expected net present value निकल के आता है, ठीक है। तो एक बार मैंने जो आपको समझाया है वो कैलकुलेशन करके देख लेते हैं किस तरीके से निकलता है। देखिए एक्सपेक्टेड आपका जो वैल्यू है वो किस तरीके से निकलेगा, बहुत ही सिंपल है, क्वेश्चन में सब कुछ दे रखा है, आपको सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेटर लेना है और इनटू करना है। कैश फ्लो आपको जो भी दे रखा होता है उससे आपको इनटू करना है आपकी जो प्रोबेबिलिटी है उससे।
कीजिए eight thousand into zero point one, ten thousand into point two, twelve thousand into point four, fourteen thousand into point two और sixteen thousand into point one. सबका इंटू कीजिए eight thousand into point one मतलब कि एट हंड्रेड आपका आ रहा होगा। यहाँ पे देख लीजिए ये आपका आंसर आ गया। तो उसका टोटल निकाल लीजिए, उसका टोटल कितना आ रहा है, उसका टोटल आपका आ रहा है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ आ चुका। अब देखिए, अब देखना ज़रा, अब क्या कहता है। अब ये ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ तो आपका आ चुका, लेकिन ये पूरे साल का अमाउंट है, ठीक है। यहाँ पे ऑलरेडी बोला था कि ये पूरे साल का जो है अमाउंट है, एट the end तक आपका फर्स्ट ईयर जो एंड होता है तब तक की सारी कैश फ्लो इन्फॉर्मेशन आपको दे रखी है। कैश फ्लो मतलब कि आपका जो टर्नओवर है, बेसिकली आपका कैश जाता है आता है, उस इन्फॉर्मेशन को कैश फ्लो कहते हैं, ठीक है। और वो फाउंडेशन लेवल पे आप पढ़ चुके हैं, ग्रुप वन में तो बहुत अच्छे से पढ़ चुके होंगे, ठीक है, कैश फ्लो। तो यहाँ पे वही चीज़ आपको दे रखी है। एक्सपेक्टेड वैल्यू आपने निकाल ली ट्वेल्व थाउजेंड, लेकिन ये ट्वेल्व थाउजेंड जो है पूरे साल का है, मतलब कि इसकी प्रेजेंट वैल्यू आपको निकालनी पड़ेगी। क्यों निकालनी पड़ेगी? क्योंकि इन्वेस्टमेंट जो है यहाँ पे टेन थाउजेंड आपको दे रखा है, वो इन्वेस्टमेंट आपकी प्रेजेंट वैल्यू के हिसाब से होगा, मतलब कि अभी प्रेजेंट में। तो सीधी तरीके से हमें जो है आपका जो ट्वेल्व थाउजेंड अमाउंट है उसे भी प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और उसके लिए जो है आपको ऑलरेडी परसेंटेज दे रखा है टेन परसेंट, टेन परसेंट के हिसाब से आपको कन्वर्ट करना होता है। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट ईयर है, मतलब कि आपका जो पीवी रेशियो है, आ, मतलब कि प्रेजेंट वैल्यू आप किस तरीके से निकालेंगे। देखिए प्रेजेंट वैल्यू आप निकालेंगे, आपको दे रखा है ऑलरेडी क्वेश्चन में टेन परसेंट आपका डिस्काउंट रेट है, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट ईयर के लिए अगर आपको निकालना है तो आप करते हैं one divide by one plus R, R का मतलब परसेंटेज जो आपको डिस्काउंट रेट दिया रखा है वो। तो यहाँ पे करना है one divide by one plus ten percent, जो भी आपका आंसर आया कैलकुलेटर में निकालिए, जो भी आपका आंसर आया उसे जो है आप इंटू करेंगे जिस, जिस अमाउंट को आपको जो है प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करना है। अब यहाँ पे अमाउंट किसे कन्वर्ट करना है हमें, ट्वेल्व थाउजेंड को। ट्वेल्व थाउजेंड अमाउंट को जो है हमें कन्वर्ट करना है, ये रहा आपका ट्वेल्व थाउजेंड, और इसे हमें कन्वर्ट करना है प्रेजेंट वैल्यू में, ठीक है। तो कीजिए यहाँ पे कितना आपका आंसर आया, पॉइंट नाइन जीरो इस तरीके से आया होगा, यहाँ पे दे रखा होगा पॉइंट नाइन जीरो नाइन, यही आंसर आया ना आपका पॉइंट नाइन जीरो नाइन, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ चुका है। इसे सिर्फ और सिर्फ आपको इंटू कर देना है ट्वेल्व थाउजेंड से, तो आपकी प्रेजेंट वैल्यू निकल के आ जाएगी, इसकी प्रेजेंट वैल्यू निकल के आ जाएगी, और फिर आप जो है अपना इन्वेस्टमेंट जो अमाउंट है वो माइनस कर पाएंगे। कितना था इन्वेस्टमेंट, टेन थाउजेंड, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर हुआ सर? हाँ जी। इसके बाद प्रोजेक्ट बी के लिए भी सेम ट्रीटमेंट है, present value, net present value निकालनी है आपको, एक्सपेक्टेड नेट प्रेजेंट वैल्यू तो किस तरीके से निकलती है भैया, आपको जो निकालना है आपको वैल्यू निकालना है, एक्सपेक्टेड वैल्यू, इसका टोटल लगाना है और इस तरीके से आपको निकल जाएगा, ठीक है। तो प्रोजेक्ट बी आपको दे रखा है, सबसे पहले आप जो है कैश फ्लो इंटू प्रोबेबिलिटी आपको दे रखा होगा क्वेश्चन में, उसे इंटू करना है और जो भी आपका आंसर आएगा वो आपका होगा एक्सपेक्टेड वैल्यू। तो आपको चाहिए टोटल एक्सपेक्टेड वैल्यू, ठीक है। तो इसका टोटल लगा देंगे तो इसका टोटल यहाँ पे आपका आ जाएगा, देख लीजिए यहाँ पे टोटल आपको दे रखा है सिक्सटीन थाउजेंड। आप टोटल निकालेंगे तब आपका आंसर कितना आ रहा होगा, सिक्सटीन थाउजेंड, ठीक है। तो सिक्सटीन थाउजेंड आपका आंसर आ रहा होगा।
और सिक्सटीन थाउजेंड जो है वो प्रेजेंट वैल्यू तो होगा नहीं at the end of first year की अमाउंट है, तो आपको जो है प्रेजेंट अभी कितनी अमाउंट है वो निकालनी है और आपको देखना है कि ईयर कौन सा है, फर्स्ट ईयर ही है, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर के लिए हमारा जो है अमाउंट ये रहा, ये फर्स्ट ईयर के लिए है, ठीक है। तो कर दीजिए आप sixteen thousand into zero point nine zero nine, ठीक है। इसे इंटू करने के बाद आपका जो है आपका आंसर आ जाएगा आपके सामने। टेन थाउजेंड माइनस करेंगे आपकी जो कॉस्ट है इन्वेस्टमेंट की, तो आपका आंसर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एक साल का आपको इन्फॉर्मेशन दे रखा था। अब कोई इलुस्ट्रेशन टू जरूर देखना। इलुस्ट्रेशन टू में जो है आपको अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट ईयर्स दिए गए हैं, मतलब कि यहाँ पे तो क्वेश्चन में हमने एक ही साल पढ़ा क्योंकि यहाँ पे एक ही साल दिया गया था वन ईयर के लिए। लेकिन अगर क्या होता कि अगर हमें दो या तीन या चार या पाँच जो है ईयर्स दिए गए होते, तो यहाँ पे इसी तरीके का एक इलुस्ट्रेशन आपको प्रोवाइड किया गया है। ये रहा आपका इलुस्ट्रेशन, ठीक है। तो इसे देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चलिए।